स्वागत है भविष्य में, जहाँ प्रौद्योगिकी वास्तविकता के नियमों को पहले से कहीं तेजी से फिर से लिख रही है। 2025 यहाँ है और इसमें अत्यधिक चौंकाने वाली नवाचारों से भरा हुआ है, जो हमारे जीने, काम करने और खेलने के तरीके को आकार देंगे। एआई से जो आपको आपसे बेहतर जानता है, से लेकर रोबोट्स जो सिर्फ आपकी मंजिलें साफ करने से कहीं अधिक काम करते हैं, टेक्नोलॉजी की दुनिया आग में है। लेकिन रुकिए, यह सिर्फ गैजेट्स और गिज्मोज नहीं है। इस साल हम उन कृतियों में गोता लगा रहे हैं जो ऊर्जा सुरक्षा को बदल सकती है और यहाँ तक कि आपके दिमाग को मशीनों से जोड़ने के तरीके को भी। क्या आप उत्सुक हैं? आपको होना चाहिए। बने रहे, क्योंकि इस वीडियो के अंत तक आप न केवल सबसे हॉट टेक ट्रेंड्स जानेंगे, बल्कि यह भी जानेंगे कि वे आपकी जिंदगी को कैसे प्रभावित करेंगे। यह जितना आप सोच सकते हैं, उससे भी ज्यादा हैरान करने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। हमारी सूची की शुरुआत एआई इंटीग्रेशन से होती है। 2025 तक कृत्रिम बुद्धिमत्ता को हमारे जीवन के हर पहलू में पूरी तरह से जोड़ा जाएगा। व्यक्तिगत शॉपिंग अनुभवों से लेकर स्मार्ट असिस्टेंट्स तक, जो आपकी जरूरतों का अनुमान लगाते हैं, एआई हर क्षेत्र में उत्पादकता को बढ़ावा देगा। सीईएस 2025 में कंपनियों जैसे सैमसंग ने एआई संचालित स्मार्ट होम डिवाइस का प्रदर्शन किया, जो उपयोगकर्ता की जरूरतों का अनुमान लगाने में सक्षम है, जैसे कि होम एआई कॉन्सेप्ट और एआई साथी। यहाँ अगला है बहुक्रियाशील रोबोट। ये आपके सामान्य रोबोट नहीं हैं, ये कई कार्य करने में सक्षम होंगे, जैसे सफाई, खाना पकाना और जटिल औद्योगिक संचालन। कल्पना कीजिए एक ऐसा रोबोट जो आपकी दैनिक जरूरतों के आधार पर अपनी क्षमताओं को अनुकूलित कर सके, यह कितना अद्भुत होगा। उदाहरण के लिए सीईएस 2025 में पेश किया गया रॉबरो एसओएस Z70 में एक आर्टिकुलेटेड रोबोट आर्म है जो बाधाओं को हटा सकता है, जो आधुनिक रोबोट की बहुमुखी प्रतिभा को प्रदर्शित करता है। रोबोटिक्स के बाद अब स्पैटियल कंप्यूटिंग है। यह तकनीक डिजिटल और भौतिक दुनिया को मिलाती है, जिससे उपयोगकर्ताओं को नई आयामों में डिजिटल जानकारी के साथ इंटरैक्ट करने का मौका मिलता है। जैसे जैसे ऑगमेंटेड और वर्चुअल रियलिटी का विकास होता रहेगा, ऐसे इमर्सिव अनुभवों की उम्मीद है जो गेमिंग से लेकर रिमोट काम तक सब कुछ क्रांतिकारी रूप से बदल देंगे। काम ऊर्जा दक्ष कंप्यूटिंग एक और प्रवृत्ति है जिस पर आपको नजर रखनी चाहिए।
जलवायु परिवर्तन के बारे में बढ़ती चिंताओं के साथ प्रोसेसिंग पावर में ऐसे विकास जो काफी कम ऊर्जा खर्च करते हैं, अत्यंत महत्वपूर्ण होंगे। हमारी पृथ्वी को बचाने में मदद करने वाली और अधिक हरी प्रौद्योगिकियों की अपेक्षा करें, जो हमारे ग्रह को संरक्षित करते हुए कार्यक्षमता को बढ़ाती है। प्रदर्शन न्यूरोलॉजिकल में आगे बढ़ रहा है। हमारे मस्तिष्क की कार्यक्षमताओं को तकनीक के माध्यम से बढ़ाने का विचार 2025 तक हम मस्तिष्क और कंप्यूटर इंटरफेस में प्रगति देख सकते हैं, जो संज्ञानात्मक क्षमताओं को बढ़ाएगा, जिससे हम केवल विचारों के माध्यम से प्रणालियों के साथ इंटरैक्ट कर सकेंगे। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि हम अपनी तकनीक को हमारे साथ जोड़ें? अगला है HybridComputing, जो एज और क्लाउड कंप्यूटिंग का मिश्रण है। यह ट्रेंड तेज प्रोसेसिंग और बेहतर डेटा सुरक्षा की अनुमति देगा, यह सुनिश्चित करते हुए कि संवेदनशील जानकारी सुरक्षित रहे जबकि यह अभी भी सुलभ हो। यह संयोजन विभिन्न तरीकों से कंप्यूटिंग संसाधनों का उपयोग करने को फिर से परिभाषित कर सकता है। क्वांटम कंप्यूटिंग के उदय के साथ PostQuantumCryptography की आवश्यकता है, क्योंकि क्वांटम कंप्यूटर पारंपरिक एन्क्रिप्शन को तोड़ सकते हैं। नए क्रिप्टोग्राफिक तरीके उभरेंगे जो हमारे डेटा को इस उन्नत तकनीक से सुरक्षित करेंगे। प्रौद्योगिकी का वातावरण अव्यक्त है बुद्धिमत्ता हमारे घरों और कार्यस्थलों को बदलने वाली है। कल्पना करें एक ऐसी दुनिया की जहां प्रौद्योगिकी आपके आवश्यकताओं का अनुमान लगाए बिना किसी दृश्यमान इंटरफेस के, स्मार्ट होम्स से जो आपकी आदतों के अनुसार अनुकूलित होते हैं, से लेकर कार्यस्थलों तक जो अपने आप आपके वातावरण को अनुकूलित करते हैं, यह प्रवृत्ति हमारे जीवन को फिर से परिभाषित करेगी। सुविधा के बाद अगला मुद्दा है गलत जानकारी। सुरक्षा के संदर्भ में जैसे जैसे सोशल मीडिया में गलत सूचना बढ़ती जा रही है, टेक्नोलॉजी 2025 तक इन झूठी कहानियों से लड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। उम्मीद कीजिए कि प्लेटफॉर्म उन्नत एल्गोरिदम विकसित करेंगे जो जानकारी की सत्यता की जांच करेंगे और यह सुनिश्चित करेंगे कि आप विश्वसनीय समाचार प्राप्त कर रहे हैं। सुरक्षा पर यह बढ़ा हुआ ध्यान डिजिटल क्षेत्र में विश्वास बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण होगा। हम पारिस्थितिकी तंत्र में भी प्रगति देख रहे हैं, स्वास्थ्य देखभाल से लेकर निर्माण तक। रोबोट अधिक उन्नत हो रहे हैं और कार्यों की विस्तृत श्रृंखला करने में सक्षम हो रहे हैं। स्वचालन न केवल दक्षता बढ़ाएगा, बल्कि रोबोट डिजाइन, रखरखाव और अन्य क्षेत्रों में नए नौकरी के अवसर भी उत्पन्न करेगा। अगला प्रोग्रामिंग है मस्तिष्क चिप्स का दिलचस्प विचार। जब हम तकनीक को सीधे हमारे मस्तिष्क के कार्यों में एकीकृत करेंगे, तो हम संज्ञानात्मक क्षमताओं और स्मृति बनाए रखने में सुधार कर सकते हैं।
इस तकनीक की संभावना यह परिभाषित कर सकती है कि सीखना और जानकारी प्रसंस्करण का मतलब क्या है। सूचना जनरेटिव एआई क्रिएटिविटी में क्रांतिकारी बदलाव लाएगा, जिससे मशीनें कला से लेकर संगीत और यहाँ तक कि लेखन स्क्रिप्ट तक का मौलिक सामग्री उत्पन्न कर सकेंगी। 2025 तक क्रिएटिव पेशेवर एआई टूल्स के साथ सहयोग करेंगे, जो हम जो मानते हैं उसके सीमाओं को पार करेंगे। कलाकार, कनेक्टिविटी और अवसंरचना का विस्तार इन तकनीकों का समर्थन करने के लिए आवश्यक होगा, जैसे कि 5G और उपग्रह इंटरनेट जैसी प्रगति। ग्रामीण और उपेक्षित क्षेत्रों को विश्वसनीय कनेक्शन तक पहुँच प्राप्त होगी, जो डिजिटल प्रगति के लिए रास्ता बनाएगी। अंत में, हम Biotechnology नवाचारों को नजरअंदाज नहीं कर सकते। इस क्षेत्र में इनोवेशन स्वास्थ्य देखभाल, कृषि और पर्यावरणीय स्थिरता में महत्वपूर्ण ब्रेक थ्रूज का कारण बनेंगे। रोगों को समाप्त करने के लिए क्रिस्पी जीन संपादन से लेकर सतत कृषि प्रथाओं तक Biotechnology मानवता की सबसे बड़ी चुनौतियों को हल करने का वादा करती है। जैसे ही हम 2025 में देखने के लिए तकनीकी प्रवृत्तियों की अपनी खोज समाप्त करते हैं, एक बात स्पष्ट है कि प्रौद्योगिकी न केवल प्रगति कर रही है, बल्कि हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा बनती जा रही है। चाहे आप एक टेक उत्साही हों या बस जिज्ञासु, यहाँ बहुत कुछ है जिसे आप आगे देख सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया हमें एक थम्स अप दें और नवीनतम ट्रेंड्स और नवाचारों पर और रोचक सामग्री के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।